कि मदद से पीजोलेक्ट्रिक मैथड पीजोलेक्ट्रिक मैथड में हम क्या करते हैं अल्ट्रासोनिक वेब को अलो करते हैं कि वो कौर्स क्रिस्टल पे स्ट्राइक करें अल्ट्रासोनिक वेब जब कौर्स क्रिस्टल पे स्ट्राइक करती है दो हम वहां पे ऐलोगेशन होती ह quartz crystal की either along the height or either along the width या तो quartz crystal फैलता है या तो तोड़ा बढ़ता है जैसे ही ultrasonic wave को हम quartz crystal पर strike करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि हमारा wearing charge produce होते हैं दूसरे end पर एक phase पर हम ultrasonic wave strike करते हैं दूसरे phase के उपर हमारा wearing charges produce होते हैं उस wearing charges की मदद से हम वहाँ पर कितना potential develop हुआ है उसको measure कर लेते हैं इस तरह से हम piezoelectric method की budget से हम ultrasonic wave की presence को detect कर लेते हैं क्योंकि अगर ultrasonic wave नहीं होगी तो वहाँ पर potential develop नहीं होगा अगर potential develop हो रहा है that means कि ultrasonic wave वहाँ पर है उमीद करता हूँ आपको method of detection of ultrasonic wave समझ आ गया हो अगर वीडियो अच्छा लगा हो hit on the subscribe button thank you very much have a nice day